Hello dear students, welcome है आप सबका इस YouTube channel FAISAL SIRS ACADEMY में। तो आज ये वीडियो दो दिन के बाद मैं अपलोड कर रहा हूँ। जैसे कि आप सबको पता है कि हमने वीडियो सीरीज़ उठाई है जिसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे political science BG fifth semester. Before we start this video, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप से शेयर कीजिए, ताकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं सारे स्टूडेंट्स तक पहुंच पाएंगे। इनकेस अगर आपको कुछ स्टडी मटेरियल चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप स्टडी मटेरियल भी डाउनलोड कर सकते हो। तो आज का जो ये वीडियो है इसमें हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करेंगे जो कि आपके आठ मार्क्स वाले सेक्शन में भी आ सकता है, फोर मार्क्स वाले सेक्शन में भी आ सकता है, इवन कि थर्टीन मार्क्स वाले सेक्शन में भी आ सकता है। तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ पर मैंने स्क्रीन पे लिखे हैं ऊपर, discuss Rousseau's theory of general will. Long answer में अगर आए तो इस तरह का जो है ये क्वेश्चन बन सकता है। अगर चार मार्क्स वाले या आठ मार्क्स वाले आए तो वहाँ से आपको ये ऐसे भी पूछा जा सकता है, डिफाइन रियल will या डिफाइन actualwill. तो ये तीनों क्वेश्चन जो है ये एक ही वीडियो में हम यहाँ पर कवर करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि अच्छे से आप समझोगे, और यहाँ से आप स्क्रीनशॉट्स या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से आप इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट थ्योरी है वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में। तो यहाँ पर रूसियो जो हैं एक वेस्टर्न पॉलिटिकल साइंटिस्ट है, तो इन्होंने एक थ्योरी दी है generalwill. Generalwill क्या होता है और इसमें जो टाइप्स हैं actual will and real will, ये हम इस वीडियो में अच्छे से समझेंगे। In order to properly understand the concept of general will, it is necessary to understand the term actual will and real will. Dear students, मैंने जिस तरह से यहाँ पर पॉइंट वाइज लिखा है, आप ऐसे ही एग्जाम में भी लिख सकते हो। फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन में वहाँ से ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। यानी जो generalwill है इसको समझने से पहले आपको ये दो टर्म्स अंडरस्टैंड करना है, एक है actualwill और दूसरा है real will. इन दोनों की क्या मीनिंग है, उसके बाद आपको जो है generalwill के बारे में समझ में आ जाएगा। Let us understand in simple words. Simple words में हम देखेंगे actualwill क्या है और real will क्या है, और लास्ट में रिजल्ट जो निकलेगा उससे हम इजीली अंडरस्टैंड कर पाएंगे generalwill होता क्या है। Here is the actual will. Rousseau understood the will which which was selfish, irrational and uh, the thought of the good of the individual alone. Simple words में जो रूसियो कहता है ये हमें समझाता है कि डियर ये जो actualwill है ये एक सेल्फिश है, it involves the individual alone. जो एक इंडिविजुअल होगा, एक पर्सन होगा, ये उसकी जो ज़ाती राय होगी, उसके जो आ, अपनी you know लालची तौर पर जो है वो अपने लिए सोचेगा, वो स्टेट के वेलफेयर के लिए नहीं सोचेगा, वो बाकियों के लिए नहीं सोचेगा, वो अपने लिए सोचेगा कि मैं रन कैसे करूँ, मैं सेटिस्फाइड कैसे रहूँ। यानी ये जो है इंडिविजुअल के लिए, अलोन इंडिविजुअल यानी सिंगल इंडिविजुअल के लिए जो है ये actualwill है। इसमें जो है इंडिविजुअल अपने लिए सोचेगा, ना कि स्टेट के लिए, ना कि अदर इंडिविजुअल्स के लिए। जहाँ पर उसको अपना प्रॉफिट दिख, दिखाई देगा तो वहाँ पर वो जो है सोचेगा और इन्वेस्ट करेगा। ऐसे आप समझ सकते हो।
तो इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स नीचे लिखे हैं। It consists of the wills of the individual alone. ये यानी जो एक शख्स होगा अकेला, उसकी जो अपने यू नो चाहत होगी, वो अपने लिए सोचेगा, अपने लिए करेगा, यानी अपने लिए सेल्फिश। तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर, it has no concern with the welfare of the society. State की अच्छाई के लिए, स्टेट की बहबूदी के लिए इस विल में कोई गुंजाइश नहीं है, ये अपने लिए है, इंडिविजुअल का पर्सनल है। तो अब है next term, that is real will. I hope कि आपको actualwill समझ में आ गया होगा। अब है रियल विल। रियल विल की क्या मीनिंग है? रूसियो जो है यहाँ पर मैंने लिखा है, Rousseau understood the will which was not selfish. This will was the will of all, not for single individual. It was concerned with the welfare of the society. Here in simple words, Rousseau जो है ये हमें समझाता है कि जो रियल विल है ये सेल्फिश नहीं है, ये सिंगल इंडिविजुअल के लिए नहीं है। इसमें इंडिविजुअल पर्सनली अपने जो थॉट्स हैं, अपनी जो राय है, अपने लिए ही नहीं सोचता है, इसमें इंडिविजुअल औरों के लिए भी सोचता है। This will is the will of all, ना कि ये विल है सिंगल इंडिविजुअल का। It was concern with the welfare of the society. इस विल में जो है स्टेट की बहबूदी के लिए काम किया जाता है, स्टेट के लिए अच्छा सोचा जा, जाता है, स्टेट की डेवलपमेंट के लिए, यानी ये विल सबका है, इसमें सब इन्वॉल्वड है। अब जो है यहाँ पर now it is easy to understand the concept of generalwill. यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है, यानी जनरल विल, जनरल विल अब हम इजीली समझ सकते हैं। So in simple words, generalwill was the sum total of all real wills and actual wills. अब आपको इजी वे में जो है समझ में आ जाएगा रियल विल क्या होता है, actualwill क्या होता है, ये दोनों मैंने आपको समझा है। इन चीज़ों को मिक्स करके, कंपाइल करके जो विल बनेगा उसको हम कहेंगे generalwill. The combination of real wills and actual wills is called generalwill. I hope कि आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।